नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. छो, छोटा दो प्रॉब्लम के लिए हम एक छोटा वीडियो बना रहा है। आ, मतलब छोटा छोटा प्रॉब्लम जिस आ, जिसको आ रहा है तो उसका हिसाब से हम बना दे रहे हैं वीडियो। जैसे कि problem number one, drag and drop नहीं हो पा रहा है। मतलब drag and Drop करके क्या करता है, नॉर्मली एक ट्रैक ले लेते हैं, बहुत सारा लोग करते हैं ये ये ट्रैक तो ले लेते हैं, उसके बाद कोई भी जगह से इसको जैसे कि ऐसे ड्रैग करते हुए ले चलाते हैं, तो चलाने के बाद ये खुल जाता है, मगर ये बंद हो गया, किसी भी कारण से बंद हो गया। तो ये, ये कोई भी सॉफ्टवेयर से हो सकता, कोई भी डॉ से ये प्रॉब्लम हो सकता है। जैसे कि Cubase बोलिए, Nuendo बोलिए, एबल्टन बोलिए, कोई भी। प्रो टूल्स और लॉजिक का बात छोड़ दीजिए क्योंकि वो विंडो बेस्ड एक्चुअली नहीं है। प्रो टूल्स चलता है विंडोज़ में, मगर लॉजिक मैक में अच्छे चलता है। तो ये किस लिए प्रॉब्लम होता है, ये एक्चुअली कंपेटिबिलिटी प्रॉब्लम है। मतलब पहले होता था, अभी नहीं हो रहा है, तो उसका कंपेटिबिलिटी जो प्रॉब्लम है वो कंपेटिबिलिटी प्रॉब्लम हम बोल दे रहे हैं। जैसे कि ये जो हम बंद कर दे रहे हैं, ठीक है, अभी हो रहा था, ठीक है, अभी अभी हमने दिखाया है हो रहा था, इसको ऑफ कर दे रहा है। और ये जो Cubase है, Cubase को राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ में जाके इसका जो कंपेटिबिलिटी है इसको रन एज एडमिनिस्ट्रेटर मोड हम कर देते हैं, इसको अप्लाई कर देते हैं। मतलब ये एडमिनिस्ट्रेटर मोड में ऑन हो रहा है अभी। अभी जब एडमिनिस्ट्रेटर मोड में ऑन हो रहा है तो ये बंद हो जाएगा, मतलब ये drag and Drop ऑप्शन नहीं चलेगा, मतलब ये पूरा बंद हो जाएगा। देखिए इसको हम ओके करते हैं, क्रिएट करते हैं, इसको सिलेक्ट करते हैं, एक ट्रैक भी ले लेते हैं, इधर से ओके करते हैं, फिर जब ड्रैग करते हैं तब ये इसको अलाउ नहीं करता है, ऐसे ही बोल देते हैं। तो हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, ये फैसिलिटी एक्टिव करने के लिए हम लोगों को आ, करना पड़ेगा क्या, उसको कंपेटिबिलिटी मोड में राइट क्लिक करके, कंपेटिटिव कंपेटिबिलिटी मोड में राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर ऑप्शन जो चेक बॉक्स है उसको उठा देना पड़ेगा, तब ये चलेगा। मगर इसमें दिक्कत भी है, प्रॉब्लम क्या हो सकता है इसमें, कुछ VST नहीं, नहीं भी चल सकते हैं। जैसे कि हम आ, बोल आ, आ, कुछ भी जैसे कि कॉन्टैक्ट हो गया, आ, जैसे कि स्टाइलस हो गया। रन एज एडमिनिस्ट्रेटर मोड में नॉर्मली होता क्या है हम दिखा देते हैं, आ, समझा देते हैं। एडमिनिस्ट्रेटर मोड मतलब क्या, पूरा एक्सेस आपको मिलेगा, मतलब फुल मशीन का एक्सेस आपको मिलेगा, ये एडमिन है। तो जिसका कोई भी VST admin mode में आप Cubase चला रहे हो, ठीक है, मतलब ये फुल एक्सेस है।
फुल एक्सेस। तो इसमें क्या है, कुछ भी बाउंड्री नहीं है। जैसे कि ये कुछ भी VST खोल सकते हैं, कोई भी फाइल को इंपोर्ट कर सकते हैं, कोई भी VST चला सकते हैं, कुछ भी एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल का जो है कमेंट दे सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। मगर जब ये उठा देता है, एडमिन मोड उठा देता है, तब क्या होता है, ये यूज़र मोड हो जाता है। तो यूज़र क्या होता है, यूज़र हम लोग बहुत सारे यूज़र अलग-अलग करके खोलता है। जैसे कि ये यूज़र ये नहीं कर सकता है, वो यूज़र वो नहीं कर सकता। जब आप लोग सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हो ना, तब उधर यूज़र का ऑप्शंस आते हैं, ऑल यूज़र्स के लिए, नहीं तो सिंगल यूज़र्स के लिए। मतलब ऑल यूज़र्स के लिए आप इसको अलाउ कर सकते हो। जैसे कि जितना सारे यूज़र्स हो कंप्यूटर को खोलेगा, एज ए यूज़र मोड में खोलेगा, तो सभी का ये फैसिलिटीज़ मिलेगा, और नहीं तो जो जिसका फैसिलिटीज़ हम दिया नहीं है उसको नहीं मिलेगा। दूसरा जो पार्ट है, आ, ये ये तो हो गया, मतलब इसका सॉल्व हो गया। दूसरा पार्ट है VST कैसे बजाते हैं, VST इंपोर्ट कैसे करते हैं। और इंपोर्ट एक्चुअली नहीं है, बेसिकली VST कौन सा ट्रैक में लेके बजाते हैं और कैसे हम लोग बजाएंगे VST। तो उसके लिए हम छोटा सा आ, ये बोल दे रहे हैं। जैसे कि जब हम लोग न्यू प्रोजेक्ट खोल रहे हैं, न्यू प्रोजेक्ट खोलने मतलब ये एकदम बिगिनर के लिए, बिगिनर के लिए जो अभी अभी नया नया कंपोजिशन करने के लिए सोच रहे हैं, नया नया कंपोजिशन करने के लिए देख रहे हैं, इसके लिए हम दे रहे हैं बेसिकली। तो ये हम लोग इधर राइट क्लिक करेंगे, नहीं तो प्रोजेक्ट में जाएंगे, ऐड ट्रैक करेंगे, इंस्ट्रूमेंट ट्रैक लेंगे। तो इंस्ट्रूमेंट ट्रैक का अंदर इंस्ट्रूमेंट हम लोगों को चूज करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हम लोग एक ग्लोबल ले लेते हैं, फ्लक्स साउंड का ग्लोबल ले लिया, इसको ऐड कर दिया, तो ऐड हो गया। अभी ये जो ग्लोबल ऐड हो गया, इसके अंदर से हम लोगों को चूज करना पड़ेगा कौन सा टोन्स हम लोग लेना चाहते हैं। जैसे कि हम अगर इसको गिटार ले, पियानो, अच्छा गिटार लेते हैं, फिंगर गिटार ले लेते हैं, तो फिंगर गिटार ऐड हो गया। तो अभी हम लोगों को बजाना पड़ेगा। तो बजाने के लिए हम लोगों को देखना पड़ेगा रिकॉर्ड बटन, आइदर रिकॉर्ड बटन नहीं तो मॉनिटर बटन, कोई भी ऑन है कि नहीं है। अगर कोई भी ऑन नहीं है हम लोग बजाएंगे, साउंड नहीं आएगा। रिकॉर्ड करने के लिए रिकॉर्ड बटन तो ऑन करना ही पड़ेगा। ऑन करके अगर हम लोग बजाएंगे तो आ, अगर हम लोग कीबोर्ड से बजाएंगे तो हम दिखा देते हैं। कीबोर्ड से हम लोग अगर बजाएंगे तो इधर इधर हम लोग सो मान लिया हम इस, इसको ले लिया है और इधर जाके अगर हम लोग प्रेस करें, सॉरी, इसका एक ऑप्शन होता है, हाँ ये वाला एडिट इन प्लेस, तो ये कीबोर्ड में बजाने से ऐसा आएगा, ठीक है। हम जस्ट ओनली दिखा रहे हैं, बेसिकली कीबोर्ड में जब बजाओगे तो उसका हिसाब से ये रिकॉर्ड होते लगे हो, मतलब चलते रहेगा रिकॉर्ड। अगर हम लोग VST चेंज करना चाहते हैं तो, तो फिर से दोबारा हम लोगों को इधर जाना पड़ेगा, इधर जाके VST चेंज कर देंगे तो वही मिडी डेटा दूसरा दूसरा टोन में बजेगा।
अगर हम लोग नया लेना चाहते हैं, नया दूसरा VST लेना चाहते हैं तो ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम लोग इसको राइट क्लिक कर, राइट क्लिक करके डुप्लीकेट ट्रैक कर सकते हैं, करके हम लोग इसको डिलीट कर देते हैं और इधर से कोई भी दूसरा ट्रैक ले लेता है, जैसे कि नेटिव इंस्ट्रूमेंट का मैसिव ले लिया तो मैसिव आ गया, तो ये मैसिव का टोन्स हो गया, तो इधर से ये पूरा चलेगा। तो ये मैसिव का आ गया है। अभी हम लोग मैसिव का टोन्स लेके बजा सकते हैं, जैसे कि इसको नीचे ले लिया है, इसको नीचे नहीं भी लोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, जिसका रिकॉर्ड बटन ऑन रहेगा वो बजेगा। तो हम दिखाने के लिए मैसिव बज रहा है। तो ये ऐसा ऐसा करके हम लोग एक एक करके जुड़ता जाएगा, जुड़ता जाएगा, एक एक करके हम लोग डुप्लीकेट करेंगे, नहीं तो नया ले लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। डुप्लीकेट करने का भी कोई दिक्कत नहीं है, नया भी ले सकता है, नया लेके हम लोग दूसरा ले सकते हैं, इसके लिए भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। मतलब एकदम नॉर्मल सा बात है। किसी ने अगर कोई कंपोजिशन करना चाहते हैं, मगर आप लोगों को एक बात ध्यान में रखना पड़ेगा, जो ट्रैक में हम लोग ड्राम का कर रहे हैं वही ट्रैक में दूसरा टोन दिखाना नहीं है तो वो चला चला जाएगा। एक एक जगह, जैसे कि ये ड्राम हो गया, इसको ड्राम लिख दो और ड्रम बजा दो। इसको अगर पियानो बजाना है तो पियानो लिख दो। और पियानो किसका अंदर अच्छा है, अगर पियानो इसका ग्लोबल के अंदर अच्छा है तो ग्लोबल ले लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसमें पियानो ले लिया, इसका थोड़ा सा रिलीज बढ़ा दिया है, इसको बजाने से पियानो बजेगा। तो एकदम सही तरीका से drum, piano, bass guitar, guitar ऐसे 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 करके बजा सकता है। तो इसमें बहुत आसान हो जाएगा। तो ये दो मेन प्रॉब्लम था जिसके लिए बहुत ही दिक्कत हो रही थी, तो वो थोड़ा सा कर दिया है। नेक्स्ट और एक ट्यूटोरियल हम देंगे, वो दूसरा चैप्टर के लिए, दूसरा चैप्टर मतलब दूसरा कंसेप्ट के लिए देंगे। थैंक यू दोस्तों, thank you for watching this video.